नमस्कार, आज का जो हमारा टॉपिक है class twelfth chapter fourth exercise 4.2, इसके 17 तक क्वेश्चन हम पीछे कर चुके हैं पिछली वीडियो में, तो आज हम 18 से स्टार्ट करते हैं। 18 क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो देखिए आपको ये दिया है, आपने इसके इक्वल सीधी करना है। जैसे आपको दिया B plus C, C plus A plus B, A minus B, B minus C, C minus A, A B C. आपने दिखाना क्या है, three A B C minus A cube minus B cube minus C cube, ठीक है। अब आप सॉल्यूशन करते हैं, देखो सॉल्यूशन में यूं का यूं मैं इसको यहीं से यूज करता हूं, इसको यूज करता हूं यूं का यूं आगे लिखने की बजाय। जैसे आप लिखते हैं लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड लिखते हैं तो देखो कैसे ऑपरेशन लगाते हैं। आपने सोचना पड़ेगा कि इस तरीके से करें ऐड, इसको इस तरीके से करें या फिर किस तरीके से कर सकते हैं। जैसे मेरे को लग रहा है आसान, मैं सी वन और सी टू को जोड़ता हूँ, आप देख लेना सी वन सी टू को जोड़ते हैं ना, देखो सॉरी सी वन और सी थ्री को ए जोड़ दिया तो A plus B plus C होगा, बी जोड़ दिया तो A plus B plus C होगा, ये भी जोड़ने के बाद क्या होगा A plus B plus C, और A plus B plus C हमारा कॉमन आ जाएगा। अब इसमें भी ऑपरेशन लगाएं, क्या लगाएं देखना, इसमें से ए घटाता हूं तो ए खत्म हो जाएगा, इसमें से ए घटाता हूं तो बी खत्म हो जाएगा, इसमें से ए घटाता हूं तो सी खत्म हो जाएगा। तो ऑपरेशन क्या क्या लगाते हैं देखो, एक तो सी वन पे लगाया C one plus C three, और एक ऑपरेशन लगाया सी टू पे, क्या लगाया C two minus C three, क्या लगाया C two minus C three. अब ऑपरेशन लगाने के बाद क्या बनेगा आपका, देखो जब आप C one plus C three को जोड़ते हो देखो A plus B plus C हो जाएगा, A plus B plus C. अब यहां पे भी क्या होगा A plus B plus C, यहां पे भी क्या हो जाएगा A plus B plus C. अब आपने सी टू पे भी लगाया, जब ए माइनस बी में से ए जाएगा तो माइनस का बी रहता है जी, बी माइनस सी में से बी गया तो माइनस का सी रहता है जी, सी माइनस ए में से सी गया तो माइनस का ए रहता है, और यहाँ पे क्या आएगा A B C as it is. अब यहाँ से A plus B plus C common लेता हूँ, यहाँ से माइनस कॉमन लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे माइनस सभी में आ रहा है, यहाँ पे A plus B plus C common आ रहा है। आप लिखेंगे taking common out, common A plus B plus C from C one and minus from, आप लिख देंगे फ्रॉम सी टू। तो जब यहाँ से A plus B plus C common लेते हैं और माइनस का किसका लेते हैं, माइनस का यहाँ से और ये यहाँ से, तो यहाँ बचा वन, यहाँ बचा वन, यहाँ बचा वन, ठीक है। यहाँ क्या बचा बी, यहाँ सी और यहाँ ए, यहाँ आपका बचा ए बी और सी।
अब उसी तरीके से ऑपरेशन लगाते हैं, जैसे आर वन पे लगाया, आर वन पे क्या ऑपरेशन लगाया मैंने, आर वन पे लगाया R one minus R two, और एक लगा दिया are to पे, R two minus R three, ठीक है, दो ऑपरेशन लगाए क्योंकि एक एक आ गया, उसी तरीके से होगा। अब तो माइनस का A plus B plus C as it is. अब क्या होगा, जैसे एक में से एक गया zero, B minus C, A minus B. अब यहां से एक में से एक जाएगा जीरो, सी माइनस ए, और फिर क्या बचा बी माइनस सी। अब एक ए सी आपका एक्स एज it is. अब आप एक्सपेंड करते हैं, एक्सपेंड किसको करते हैं, आप करेंगे expand C one. C one को आप एक्सपेंड करते हैं, दोबारा लिखता हूं मैं, एक में से एक गया zero, B minus C, A minus B, एक में से एक गया zero, C minus A, B minus C, और नीचे वाला एज it is. अब एक्सपेंड कर दिया, सी वन Determinant निकाल लेंगे, तो क्या आया देखिए, माइनस का ए बी प्लस सी। अब जैसे देखो ये तो खत्म हो जाएंगे, तो ये ये वाला होगा, ये वाला होगा तो ये रो छूट जाएगी, ये कॉलम छूट जाएगा, तो क्या बचा बी माइनस सी इंटू, देखो बी माइनस सी की बी माइनस सी के साथ होगी और इसकी इसके साथ होगी, minus A minus B C minus A, ठीक है। देखो बी माइनस सी का स्क्वायर, ये बी माइनस सी हो जाएगा, means B minus C into B minus C. अब आगे क्या होगा, जैसे माइनस का A plus B plus C as it is. अब जैसे इसको बी माइनस सी का स्क्वायर हो गया, जैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पता बी माइनस सी का स्क्वायर होगा, जब सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, बी का स्क्वायर प्लस सी का square minus two B C, ठीक है। जब आप इसको सोल्व करेंगे तो ये आएगा आपका। अब माइनस आगे है, जब आपकी ए की मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का ए सी, जब माइनस ए की माइनस ए के साथ करोगे तो देखो ये माइनस का माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस का ए स्क्वायर। अब माइनस बी है, देखो माइनस माइनस प्लस हो गया तो बी के साथ करोगे तो प्लस का बी सी हो गया। अब ए की और बी की करोगे तो माइनस माइनस प्लस माइनस बाहर है तो किसका आ गया, माइनस का ए बी आ गया, माइनस का ए बी, ठीक है। देखो माइनस माइनस प्लस बाहर माइनस है तो आपका क्या आया, देखो दोबारा बताता हूं, minus A plus B plus C, B square C square minus two B C minus A C plus A square plus B C minus A B. देखो अब आगे क्या होगा, minus A plus B plus C आपका एज it is, देखना आपका minus A plus B plus C as it is. अब यहां पे है B square as it is, C square as it is, मैं ए स्क्वायर को भी साथ में लेता हूं। अब जैसे माइनस का दो बी सी है प्लस का बी सी है तो क्या बचा, माइनस का बी सी।
और माइनस का बी सी के बाद आपका क्या आया, माइनस का बी सी एक बचेगा आपका, और एक आपका माइनस का ए सी और एक आपका माइनस का ए बी, ये बचा जी आपका। अब आप ये देख सकते हो A square B square C square minus B C minus A C minus A B, ये किसका फार्मूला है, हम ये पढ़ चुके हैं। देखो A plus B plus C is equal to into this minus बाहर है, तो ये किसका फार्मूला है, ये फार्मूला हम नाइन्थ से पढ़ते आ रहे हैं। ये फार्मूला हो गया ए की तीन, बी की तीन, सी की तीन माइनस थ्री ए बी सी, ये इसका फार्मूला होता है, सीधा फार्मूला ये इसका होता है। जैसे A square B square C square minus B C minus A C minus A B, किसका फार्मूला होता है, ए की तीन, बी की तीन, सी की तीन माइनस तीन ए बी सी। अब एक बात देखिए, माइनस बाहर है तो क्या आया, ए की तीन, बी की तीन, सी की तीन माइनस तीन ए बी सी। अब माइनस को अंदर लेके गए तो क्या हो गया, तीन ए बी सी माइनस का ए क्यूब माइनस का बी क्यूब और माइनस का सी क्यूब, ये is equal to right hand side आ गया। यही हमारा क्या है, आंसर है। अब जैसे आपको बताते हैं 19 और 20 सम बिल्कुल सेम है। जैसे 19 क्या है, a minus B minus C, और 20 क्या है, two Y two Z X minus Y, दोनों क्या दिखाने हैं, दोनों बराबर हैं। इनमें से एक कर रहा हूं, 19 सम कर रहा हूं मैं। जैसे पहले इसी को भी इसी तरीके से करेंगे। देखो सॉल्यूशन आप क्या लिखोगे, जैसे आपने ये सीध करना है, ठीक है, आप लिखोगे left hand side, left hand side, left hand side लिखने के बाद देखो आप क्या करोगे। देखो भाई a minus B minus C है, टू ए है, टू ए, इसको इस तरीके से जोड़ेंगे तो नहीं, ऐसे तो नहीं होगा। इसको इस तरीके से जोड़ें, देखो दो भी इसमें जुड़ेंगे तो ए प्लस का बी बच जाएगा, plus A plus B plus C answer में है। और इसमें जोड़ोगे तो जब मैं आर वन पे ऑपरेशन लगाऊं, A plus R one plus R two plus R three, तो क्या बचता है, A plus B plus C बचता है। तो देखो ऑपरेटिंग आर वन पे लगा दिया, R one plus R two plus R three. जब R one plus R two plus R three होगा तो ध्यान से देखना यहां बचेगा, जैसे दो बी है, माइनस का है प्लस का है, तो A plus B plus C. यहां पे दो ए है, नेगेटिव से गया पॉजिटिव बच गया, ऐसे ही यहां पे भी क्या आएगा, A plus B plus C. ऐसे ही यहां पे क्या आएगा, A plus B plus C. अब आपका क्या बचा, टू बी, नीचे क्या है, B minus C minus A, two B, two C, two C और C minus A minus B. अब आपका A plus B plus C common आ रहा है, तो आपने ले लिया A plus B plus C.
कॉमन लेने के बाद आपका क्या बचता है, one two b two c, यहां बचता है one b minus c minus a two c, यहां बचेगा one two b c minus a minus b, ठीक है। अब आपको वैसे नजर आ रहा है कि ये वन वन आ रहा है, तो आपने ऑपरेशन लगा दिया, सी वन पे लगा दिया C one minus C two, ठीक है, एंड सी टू पे लगा दिया C two minus C three, ठीक है। जब आप ऑपरेशन लगाते हैं तो क्या बचा आपका, जैसे देखो आपका ये होगा A plus B plus C, A plus B plus C, एक में से एक जाएगा जीरो, ठीक है, टू बी में से B minus C minus A जाएगा। देखो ध्यान से, जब टू बी में से ये जाएगा ना तो ये माइनस का, ये प्लस का, ये प्लस का, ठीक है, तो टू बी में से ये जाएगा तो क्या बचा, A plus B plus C बचा, A plus B plus C, ठीक है, और टू सी में से टू सी गया तो क्या बचा, जीरो। अब नेक्स्ट सी टू पे लगाया है, सी टू पे भी एज it is ऐसे ही होगा, एक में से एक जाएगा जीरो, एक में से एक जाएगा जीरो। अब इसमें से देखो b minus c minus a में से टू बी माइनस का होगा तो क्या जाएगा, देखो b minus c minus a minus का टू बी, तो क्या बचा भाई, माइनस का ए माइनस का बी माइनस का सी बच गया। क्या बच गया, माइनस का ए माइनस का बी माइनस का सी, माइनस कॉमन ले लिया, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे बचा minus a plus b plus c, ठीक है। और नीचे क्या आया, टू सी में से देखो ये जाएगा c minus a minus b, यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, a plus b plus c हो जाएगा। और सी थ्री आपका क्या रहेगा, one two b c minus a minus b. अब हम क्या करते हैं, देखो डियर, यहां से a plus b plus c common आ रहा है, यहां से आ रहा है, तो आपका देखो एक यहां से आया, एक यहां से, तो तीन पावर हो गया, तो आपका क्या हो जाएगा, a plus b plus c की पावर तीन। यहां बचेगा जीरो वन जीरो, यहां बचेगा जीरो माइनस वन वन, यहां बचेगा one two b c minus a minus b. अब आप इसको एक्सपेंड कर दीजिए, ठीक है, एक्सपेंड करेंगे, जैसे ये छोड़ देंगे, ये छोड़ देंगे, तो क्या होगा, एक एक इंटू एक, जब इसको माइनस करोगे जीरो को तो क्या बचा, एक बचा। जब एक की गुणा इसके साथ होगी तो क्या आया, a plus b plus c की पावर तीन।
ये दोनों sum same as it is हैं, ठीक है, 19 और 20, 20 आपके लिए छोड़ रहा हूं। 21 क्वेश्चन देखिए, 21 भी मोस्ट इंपोर्टेंट सम है। देखो 21 में क्या दिया है, x plus y, y plus z, z plus x, y plus z, this this is equal to ये दे रखा है। यानी कि आपने डिटरमिनेंट नहीं सोल्व करना इसका, आपने इसको इस डिटरमिनेंट में लेके आना है। वो कैसे लेके आते हैं, जैसे देखो, या तो आप R one plus R two plus R three को जोड़ दो, क्योंकि two x two y two z होगा, या फिर आप ऐसे जोड़ दीजिए, आपका सेम एज it is होगा। जैसे क्या करते हैं, मैंने लगा दिया सी वन पे, इसको यूं का यूं डाल के इसको छोड़ दिया और इस साइड लिख दिया लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। अब एक बात देखो, मैंने सी वन पे लगाया ना, क्या लगाया, C one plus C two plus C three, तो C one plus C two plus C three पे लगाया ना, देखो x एक x ये एक x, दो वाई दो जेड, तो क्या हो जाएंगे दो x plus y plus z. ऐसे ही यहां पे नीचे होगा दो x plus y plus z, ऐसे ही यहां पे होगा दो x plus y plus z. यहां पे क्या आपका y plus z, यहां पे क्या है z plus x, यहां पे क्या है x plus y, यहां पे आपका z plus x, x plus y और y plus z। अब आपको आंसर में भी दिखाई दे रहा है कि टू भी, टू भी इसके आंसर में आ रहा है, ठीक है, दो बार ले लिया आपने। आप इसको बाहर नहीं लेंगे क्योंकि आपने डिटरमिनेंट सोल्व नहीं करना कि आप इसको पूरे का ले लें और एक एक और उसके बाद डिटरमिनेंट निकाल दें, नहीं, आपने इसको डिटरमिनेंट में ही रखना है। टू कॉमन ले लिया तो क्या बचा, x plus y plus z, x plus y plus z, यहां क्या बचा, x plus y plus z. अब y plus z आपका as it is, z plus x as it is, x plus y as it is, z plus x as it is, x plus y as it is and y plus z as it is. अब हम क्या करते हैं, इनको एक एक पेयर में लेके आते हैं। जैसे हमारे आंसर में क्या है, एक एक पेयर में, तो क्या करता हूं मैं, एक में लगाता हूं सी टू पे, एक सी थ्री पे, और सी वन को माइनस करूंगा। जैसे सी टू पे क्या लगाया, देखो सी टू पे लगाया C two minus C one, और सी थ्री पे लगाया, देखो सी थ्री पे क्या लगाया, सी थ्री पे लगाया C three minus C one, C three minus C one. तो देखिए क्या होता है आगे। अब आपका टू एज it is, देखो टू आपका एज it is, ये आपका x plus y plus z as it is, y plus z and x plus y plus z.
ध्यान से देखो आप, जब इसमें से इसको माइनस करता हूं y plus Z खत्म हो जाएगा, माइनस का x बचेगा। क्या बचेगा? माइनस का x। मैं आपको दिखा के लिखता हूं ये माइनस का x। अब z plus x में से x plus y plus z जाएगा तो क्या बचेगा? Z plus x। देखो z plus x में से ये गया तो माइनस का y बचेगा। अब x plus y, देखो x plus y में से ये जाएगा तो माइनस का z बचेगा। सिमिलरली z plus x में से देखो z plus x में से x plus y plus z जाएगा तो क्या बचेगा? माइनस का y बचेगा। अब देखो x plus y में से ये जाएगा तो x plus y से x plus y गया तो माइनस का z बचेगा। Y plus z में से y plus z तो माइनस का x बचेगा। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, देखो अब हमारा ये तो एक एक वेरिएबल में आ गया, अब ये तीन में है, तो अगर मैं इसको C1 पे लगा दूं, C1 plus C2 plus C3, तो x cancel हो जाएगा, y cancel हो जाएगा, z बचेगा। तो मैंने C1 पे लगा दिया, C1 पे क्या लगाया, C1 plus C2 plus C3, तो 2 एज it is. जब ये ऐड होंगे देखो ध्यान से, x से x कटेगा, y से y, तो z बचेगा। ऐसे ही y से देखो, y से y, z से z तो x बचेगा, y z से z गया, x गया तो y बचेगा। यहां पे क्या रहेगा, minus x minus y minus z, minus y minus z और माइनस एक्स। अब क्या करते हैं देखो, इससे माइनस कॉमन ले लिया, इससे माइनस कॉमन ले लिया, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो बाहर क्या हो गया, देखो माइनस यहां से कॉमन ले लिया, माइनस यहां से, तो आपका क्या बन गया, z x y x y z और वाई जेड एक्स। बट आपका आंसर अभी भी नहीं आया। देखो x ये यहां पे है, ठीक है, एक्स वाई जेड ये यहां पे है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं जी, हम इंटरचेंज करते हैं। जैसे C1 को C2 की जगह चेंज करता हूं, जब C1 को C2 की जगह चेंज करूंगा ना तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव साइन आ जाएगा आगे, क्या हो जाएगा, x y z, z x y and y z x, ये हो जाएगा। अब आपका एक्स वाई जेड आ गया, लेकिन जेड यहां पे है। अब मैं क्या करूंगा, थर्ड अगेन ऑपरेशन लगाऊंगा, क्या लगाऊंगा, C2 और C3 को इंटरचेंज कर दूंगा। अब दोबारा फिर माइनस आएगा, अब दोबारा फिर माइनस आएगा तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और दो आपका यूं का यूं, तो क्या बचेगा, देखो एक्स वाई जेड आपका एज it is, अब ये यहां पे आ जाएगा y z x, z x y, और यहां पे आपका क्या होगा, माइनस इंटू में माइनस, ये क्या हो जाएगा आपका प्लस हो जाएगा, यानी कि आपका आंसर क्या आएगा, आपका आंसर क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, यानी कि आपका आंसर ये आएगा प्लस का टू और ये मैट्रिक्स यूं के यूं इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, right hand side, right hand side. ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। धन्यवाद।